Good evening, I hope कि आप सब अच्छे होंगे और आगे भी अच्छे रहें। तो मैं बात करने वाला हूँ FPGA के बारे में। ठीक है, बहुत शॉर्ट में इसका एक शॉर्ट नोट टाइप में आता है एग्ज़ाम में VLSI design के। मैं ज़्यादा डीप में नहीं जाऊँगा इसलिए। तो बेसिकली जो FPGA की फुल फॉर्म होती है वो होती है field programmable gate arrays. इसके नाम से ही पता लग रहा है कि ये गेट जो होते हैं ना, लॉजिक गेट्स, उसके अरे हैं। अरे मीन्स जो एक तरह से रो और कॉलम बहुत सारे हों और एक पूरा एक जाल की तरह बना हो, ठीक है। तो ये गेट के एरे होते हैं। ये दिखने में कुछ इस टाइप से होता है, लाइक इसका स्ट्रक्चर ये है कि इसमें क्या होता है, लॉजिक गेट्स जो होते हैं ना उसके सेल बने होते हैं। बहुत सारे लॉजिक गेट को मिलाकर एक सर्किट बना देते हैं और उसी को बोलते हैं लॉजिक सेल। और उसी लॉजिक सेल को कई बार रिपीट किया जाता है एक पूरा FPGA बनाने के लिए, ठीक है। इसमें क्या होते हैं कि आपके जो प्रोग्रामेबल इंटरकनेक्ट होते हैं, इंटरकनेक्ट मतलब कुछ नहीं, वायर्स जो होते हैं नॉर्मली, जो कि क्या करते हैं सिग्नल्स को सही जो लॉजिक सेल है उस तक लेकर जाते हैं, ठीक है। अब क्या होते हैं इसमें इनपुट आउटपुट सेल भी होने चाहिए, ठीक है, क्योंकि आपको इनपुट आउटपुट सिग्नल इस प्रोग्रामेबल इंटरकनेक्ट को देना है जो कि सही लॉजिक सेल तक आपका जो इनपुट आउटपुट है उससे मतलब कनेक्शन बना सकें। तो ये प्रोग्रामेबल सेल्स भी होते हैं, ठीक है। ये दिखने में कुछ इस टाइप का होता है, लाइक मार्केट में मिलता है। और इसको यूज़ करने के लिए आपको सबसे पहले जो सर्किट है उस सर्किट को आपको एक EDA tool में बनाना पड़ेगा। और फिर उसके बाद में आप क्या करेंगे कि उस सर्किट को verilog जो लैंग्वेज होती है उस लैंग्वेज से आप इसे बनाएंगे और verilog लैंग्वेज का जो कोड होगा वो आप इसमें अपलोड करेंगे, ठीक है। तो उस कोड से जो भी सर्किट इसमें लाइक आपका बनकर आया होगा सॉफ्टवेयर में, वो आपका इसमें बन जाएगा और आप इसको उस सर्किट की तरह यूज़ कर सकते हैं फिज़िकली, ठीक है। जैसे कि आपका आर्डिनो होता है ना, तो आर्डिनो में क्या होता है, आप आर्डिनो में कोड को लाइक अपलोड कर देते हो और आप उससे कोई भी अपना जो भी रोबोट या कुछ भी बनाना होता है आप बना लेते हो। सेम वैसा ही काम ये करता है, इसमें verilog लैंग्वेज का यूज़ होता है। I hope कि आपको ये थोड़ा बहुत समझ में आया होगा।